दोस्तों, आज हम बात करेंगे थंगलान मूवी के ट्रेलर के बारे में सच में ये ट्रेलर इतना जबरदस्त है कि देखते ही उसका इमोशन फील होने लगता है थंगलान का मतलब है The Son of Gold और इस फिल्म के लीड रोज में आपको देखने मिलेंगे विक्रम और आपको बता दू, थंगलान मूवी एक ट्रू स्टोरी से इंस्पाइड है और अगर आपको केजियोफ फिल्म पसंद आई थी, तो ये फिल्म मिलकुल पर मिस्मेट करना ये मूवी ब्रिटिश एरा के गोल्ड फिल्ड यानि के केजियोफ पर बेज़द है जहां ब्रिटिश एर्ज ने गोल्ड के लिए लोकल्स को एक्स्प्लॉइट किया हम ट्रेलर में देखते हैं कि एक ब्रिटिश ओफिसर गोल्ड के लिए ट्राइबल एरिया में आता है और उन लोगों का सोशन करता है एक आदमी भी कहते हुए दिखाई देगा आपको कि यहां गोल्ड ढूंडना मतलब मौत को बुलाने जैसा है नो डाउट वहां के लोगों को काफी मुसीबतों का सामना करना पड़ा होगा लेकिन इन सब के बाद भी ब्रिटिश पीछे नहीं हटते इस मुवी में सूपर नाचुरल एलिमेंट्स भी आपको देखने मिलेंगे प्रेले से पता चलता है कि उस लैंड के रक्षा एक देवी आरती कर रही है और विक्रम ये सोचता है थी आरती एक सोर्सरेस है जो सब कुछ बिगाट रही है उसका काम पूरा नहीं हो पारा है और इसलिए वह उससे लड़ने का फैसला करता है तो इसी के आधार पे आपको मुवी देखने मिलेगी दोस्तों पर अंजीर जो सरपट्टा परंपर आई और कबाली के लिए जाने चाते हैं वही इस मूवी के भी डिरेक्टर है ये फिल्म 15 अगस्ट को रिलीज होगी और इसका बजट है 150 क्रोर वैसे ट्रेलर देखके लगता है कि ये मूवी 150 क्रोर पार कर जाएगी पर इजी नहीं होगा क्योंकि उस दिन करीब 5-6 मूवी रिलीज होने वाली है तो competition काफी हाई है हाला कि long weekend है इसलिए ये दिन 2024 का सबसे बड़ा release date बन गया है फिल्हाल मैंने ये सोचा है कि 15 अगस्ट के दिन मैं स्थ्री और ठंगलान देखूंगी और उसका review आपके साथ share करूंगी बांकी के बचे हुए मैं second और third day पे उसको भी देखके complete करूंगी और आपको review दूंगी तो अगर आपने अभी तक फिल्म में पुमनियां को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए तो करते हैं यही इस वीडियो को end आगे भी ऐसे ही बहतरीन वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करें बेल आइकन प्रेस कर दे जिसे हमारा वीडियो आपको सब से पहले मिले और yes अगर आपको ये वीडियो थोड़ी से भी पसंद आई हो तो like कर दो और अपने movies buddy के साथ इसे share में कर दो तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक अपना रखी खयाल शुक्रिया धन्यवाद